हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब लोग। मेरा नाम है Hariom singh और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का hariom education में। आज मैं Respiration in organism का लेक्चर नंबर 7 लेकर आया हूं। आज जो टॉपिक हम पढ़ेंगे वो टॉपिक है Respiration in कॉकरोच। कॉकरोच के अंदर कैसे Respiration होता है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। कॉकरोच नहीं और भी अदर इंसेक्ट के अंदर कैसे Respiration होता है, जो भी इंसेक्ट सब है, जनरल इंसेक्ट सब, उसके अंदर कैसे कैसे Respiration होता है उसके बारे में आपको बताया जाएगा। तो सब में Respiration का तरीका एक ही है, ठीक है। एक ओपनिंग पाया जाता है, एक नहीं मल्टीपल ओपनिंग होता है जो उसके बॉडी के साइड में पाया जाता है ओपनिंग, उसी के थ्रू गैसियस एक्सचेंज होता है इन केस ऑफ इंसेक्ट, जिसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। इसमें एक स्पेशल पार्ट ऐड हो जाता है, जैसे हम लोग के केस में क्या था, ट्रैकिया था, तो इसमें ट्रैकियोल ऐड हो जाता है, ठीक है। मल्टीपल पार्ट में ट्रैकिया टूट जाता है। उसके बाद Respiration जो स्किन से ऑर्गेनिज्म करता है उसके बारे में आपको आज पढ़ना है। तो Respiration स्किन से कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म करते हैं बताइए। आपको पता है कि फ्रॉग करता है, तो फ्रॉग के बारे में हम लोग पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। फ्रॉग में कैसे स्किन से Respiration होता है याद है कि भूल गए? भूल गए तो कॉपी लेकर बैठ के पढ़िए डिफ्यूजन से। चलिए, अगर नहीं पता है तो कॉपी लेकर पढ़िए, ऐसा नहीं कि लिखते चले गए, कॉपी भर गया, कॉपी को डाल दिए कहीं कचरा में, ऐसा नहीं करना, पढ़ना है कम से कम। तो Respiration स्किन से किस किस ऑर्गेनिज्म में होते हैं मैं आपको बताया था, फ्रॉग के केस में और अर्थवर्म के केस में। अर्थवर्म मतलब केंचुआ, उसके बारे में आपको पढ़ाया जाएगा। और भी बहुत सारे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसपे, जिसमें स्किन के थ्रू Respiration होता है। अब हम लोग बात करेंगे respiration through gills. Gills, gills क्या होता है? गलफड़ा। गलफड़ा किसके पास होता है? फिश। तो Respiration इन फिश के बारे में आपको पढ़ना है, मछली के अंदर Respiration कैसे होता है। उसके बाद आपको पढ़ना है Respiration इन प्लांट। प्लांट में कैसे Respiration होता है, ये तो 50 बार पढ़ाया हुआ है। न्यूट्रिशन इन प्लांट जो बच्चा चैप्टर पढ़ा होगा उसको ये सब आता होगा, और जो नहीं पढ़ा होगा या भूल गया होगा उसको नहीं आता होगा, ठीक है। तो आज का लेक्चर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज ये चैप्टर आपका खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम लोग डांस करेंगे टिंगू टिंगू, ठीक है। चलिए, तो अपना सड़ा हुआ कॉपी निकालिए और सड़ा हुआ कॉपी में हेडिंग डालना है ट्रैकियल Respiration, ठीक है।
साफ करने वाला कहाँ चला गया भाई, एक सेकेंड रुकिए, भूल गया था। पर पूरा भीग गया। नोट्स रिवाइज कर रहे हो, कुछ क्वेश्चन हो जाए क्या या नहीं? कई लोग सोच रहे होंगे क्या क्वेश्चन पूछिएगा, आंसर देना पड़ता है, छोड़ दीजिए क्वेश्चन वगैरह। आज का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या था, क्या था बताइए, जो मैं पूछ चुका हूं पहले ही, वही था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए, हाँ, मेढक के अंदर Respiration कैसे कैसे होता है, हो ही गया क्वेश्चन कुछ। क्वेश्चन नंबर वन है Respiration फ्रॉग के केस में। बैक यार, बोर्ड पूरा भींग चुका है। अरे साफ करने वाला, एक मिनट रुकिए। चलिए दो मिनट आप डिस्टर्ब हुए। फर्स्ट क्वेश्चन है Respiration मेढक के केस में कैसे कैसे होता है। तीन चीज मैं आपको बताया था, तीनों के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तीन मेथड जो है उसके बारे में आपको बताना किस किस पार्ट से होता है। सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन है ड्रॉ ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम। हाँ हाँ, डाइजेस्टिव सिस्टम सही बोल रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर थ्री, कॉपी में ये ड्रॉ करना है, ये कमेंट में लिखना है, कमेंट में। सेकेंड क्वेश्चन कॉपी में जवाब देना है, सबको देना है, ऐसा नहीं कि मैं नहीं देख रहा हूं तो नहीं बनाना फिगर। क्वेश्चन नंबर थ्री है draw human respiratory system, respiratory system.
अच्छा हाँ, एक क्वेश्चन और याद आया। पिछले वीडियो में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछा था जिसका आप शुद्ध गलत जवाब दिए थे। चलिए उस क्वेश्चन को हम समझते हैं। यहाँ पर हो गया, ये बना लिए, ये बनाइए तो अभी जल्दी से। इसमें दो डायग्राम आपको बनाना है। सबसे पहला है रफ डायग्राम, रफ वाला, रफ वाला जो हम लोग हमेशा बनाते हैं, और सेकेंड बनाना है ट्रू डायग्राम। दोनों डायग्राम हम आपको बनाकर बताए हैं। ये ट्रू डायग्राम बुक वाला है और रफ डायग्राम जो हम लोग बनाते आए हैं। चलिए इतना हो गया। अब हाँ, पिछले वीडियो में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछा था जिसका जवाब बस एक स्टूडेंट दिया, वो भी गलत था जवाब। मैं क्या बनाया था फिगर, हम्म, चलिए, हम्म, क्वेश्चन नंबर वन था लेबलिंग करना, तो लेबलिंग आप लोगों ने सही किया, सही किया था, लेबलिंग, लेबलिंग वाला था तो आप लोगों ने सही किया था। और क्वेश्चन नंबर बी था identify the mistakes in diagram one, ठीक है, इस डायग्राम में क्या मिस्टेक है वो आपको पहचानना था। तो आप लोग इतना महान हैं जो इस मिस्टेक को पहचान नहीं पाए एक बार में, ठीक है। क्या पढ़ाई करते हैं जी, हाँ, कैसे पढ़ते हैं जो एक मिस्टेक आप पहचान नहीं पाए? क्या मिस्टेक है इसमें देखकर बताइए तो, क्या मिस्टेक है बताइए। अबे ये डाइजेस्टिव सिस्टम से रेस्पिरेटरी सिस्टम का पाइप जुड़ा हुआ है। कौन सा पाइप है? डाइजेस्टिव सिस्टम से रेस्पिरेटरी सिस्टम का पाइप जोड़ा हुआ है। यही मिस्टेक है जो मैं देखना चाह रहा था, बट किसी ने जवाब नहीं दिया। यहां से गुजरता है रेस्पिरेटरी सिस्टम का पाइप ऐसे, ठीक है, यहां पर होता है लैरिंग्स, और ये वाला जो डायग्राम है यहां से टोटली रॉन्ग है, यहां से टोटली रॉन्ग है, ठीक है। यहां पर ये ओपनिंग आकर खुलता है, ठीक है। इसका रेस्पिरेटरी सिस्टम ये है, देखिए डायग्राम। दो दिन में आप लोग सब भूल जाते हैं, बहुत गलत बात है, ठीक है। ये हुआ कौन सा पार्ट, डाइजेस्टिव सिस्टम वाला, डाइजेस्टिव सिस्टम। और ये वाला जो पार्ट है यही है रेस्पिरेटरी सिस्टम वाला, ठीक है। ये पेट थोड़ा नीचे होता है, ठीक है। ऐसा होता है डायग्राम सही वाला, समझे। मिस्टेक इसमें क्या हुआ पता लगा, हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम में रेस्पिरेटरी सिस्टम जोड़ दिए हैं, ठीक है। ये मिस्टेक था जो कि जवाब किसी ने नहीं दिया। चलिए, और एक बच्चा का डाउट क्या आया, बहुत बेहतरीन सा डाउट था, इसको नोट नहीं करना है, नोट क्या कीजिएगा, आप लोग अच्छे से पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब थोड़ा समझ के पढ़िए, ठीक है। बस थोड़ा दिन और बचा है क्लास, बहुत कम क्लास अब बचा है, बहुत कम। उसके बाद आपका पूरा सिलेबस डन हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट ओलंपियाड सिलेबस डन होगा, बहुत बड़ी बात है। आप क्लास टेंथ का साइंस का बुक उठाकर पढ़िएगा, आपको लगेगा कि भाई क्या लिखा हुआ है, आपको सब चीज़ आता रहेगा जब ये सब खत्म होगा तब, ठीक है। टेंथ तो छोड़िए, ट्वेल्थ का बुक उठाइएगा, इलेवेंथ का उठाइएगा, वो भी बहुत सारा पार्ट डन रहेगा आपका, पूरा नहीं रहेगा बट हाँ रहेगा, थर्टी परसेंट पार्ट डन रहेगा ट्वेल्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ का भी इवेंट। चलिए, हम्म, जवाब जो एक बच्चा का आया था, कोशिश किया था बट गलत जवाब था। मतलब उस बच्चे का जवाब आया था कि ये जो एल्वियोली ये सब होता है एक ही लंग में होता है, उसका जवाब था नहीं, ऐसा दोनों लंग में होता है, ठीक है, दोनों लंग में होता है, दोनों फेफड़ा में पूरा में भरा होता है एल्वियोली, ठीक है, पूरा में भरा होता है, इस लंग में भी, इसमें भी, इसका ब्रांचिंग हर जगह होता है, हर जगह ब्रांचिंग होता है, ठीक है, हर जगह ब्रांचिंग होता है। और ब्रांचिंग का नंबर कितना होता है वो भी मैं आपको बताया था, हर जगह भरा होता है। ब्रांचिंग का नंबर मिलियंस में होता है, कितना मिलियन होता है वो आपको कमेंट में बताना है। इसमें एल्वियोली का टोटल नंबर कितना होता है बोथ लंग में, ठीक है, ठीक है। आज का यह भी क्वेश्चन है कि टोटल नंबर ऑफ एल्वियोलाई आपको बताना है, ठीक है। जानबूझकर मैं ये क्वेश्चन आपसे पूछा था और आपका टाइम वेस्ट किया जानबूझकर, ताकि आप लोग मिस्टेक पहचान पाए। क्या मिस्टेक था पता लग गया कि आप लोग डाइजेस्टिव सिस्टम में रेस्पिरेटरी सिस्टम जोड़ा हुआ था और वो आप पहचान नहीं पाए थे। एक बच्चा जवाब दिया कि राइट वाला में एल्वियोली होता है, अरे बुड़बक, दोनों में होता है, समझे, दोनों में होता है। चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे respiration through trachea. Respiration through trachea बड़ा मस्त है। ट्रैकिया नहीं कहिए उसको, ट्रैकियोल कहिए, क्योंकि उसका मेन पार्ट ट्रैकियोल होता है। स्पाइरेकल्स क्या होता है सबको पता है, आपको आज क्या पढ़ना है। चलिए स्पाइरेकल्स पहले हम लोग देख लेते हैं। ये हम लोग मान लेते हैं कोई इंसेक्ट है, इंसेक्ट में जैसे कॉकरोच ही मेनली आपको मानना है। ये हो गया आपका कॉकरोच, ये मान लिए कॉकरोच है। कॉकरोच के बॉडी के साइड में, साइड में क्या होता है, ओपनिंग पाया जाता है, ओपनिंग। ये सब क्या है, ओपनिंग है। इस ओपनिंग को बोला जाता है, कट, आज स्पेलिंग क्यों गलत लिखा रहा है, इस ओपनिंग को बोला जाता है स्पाइरेकल्स, स्पाइरेकल्स बोला जाता है इस ओपनिंग को, ठीक है। ये जो होल सब नजर आएगा, ओपनिंग नजर आएगा, ओपनिंग मतलब खुला हुआ जगह, होल है, उस होल को हम लोग बोलते हैं स्पाइरेकल्स। इसी के थ्रू गैसियस एक्सचेंज होता है। क्या होता है, गैसियस एक्सचेंज, ठीक है। आज इसी स्ट्रक्चर के बारे में आपको डिटेल में पढ़ना है, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, ये जो ओपनिंग है इसको थोड़ा मैग्नीफाई करके देख रहे हैं, बड़ा करके, ठीक है। इस ओपनिंग को हम लोग बड़ा करके देख रहे हैं, बड़ा करके, ठीक है। जब हम लोग इस ओपनिंग को बड़ा करके देखें, ये वाला जो ओपनिंग है, क्या गिरा भाई, चलिए सही है। जब इस ओपनिंग को हम लोग बड़ा करके देखें तब क्या है, ये ओपनिंग ऐसा नजर आएगा जैसा ह्यूमन के केस में था, ठीक है। ये ओपनिंग ऐसा नजर आएगा। उसके बाद क्या होता है, ये ओपनिंग ऐसे ऐसे डिवाइड हो जाता है, ऐसे ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे डिवाइड होता है ये ओपनिंग, ठीक है। ये वाला जो ओपनिंग है इसको हम बोलते हैं स्पाइरेकल्स, जो आपको नजर आ रहा है स्पाइरेकल, ठीक है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं, ठीक है। उसके बाद ये जो पार्ट है इसको हम लोग बोलते हैं ट्रैकिया। क्या बोलते हैं? ट्रैकिया, ठीक है, ट्रैकिया। इसको भी ट्रैकिया ही बोला जाता है, इसको भी, ये वाला जो पार्ट है इसको भी हम लोग ट्रैकिया ही बोल देते हैं, ट्रैकिया ही है, ट्रैकिया, ठीक है। ये वाला जो ट्रैकिया है थोड़ा बड़ा है, इसलिए इसको हम बोल देते हैं बिग ट्रैकिया, ठीक है। ये छोटा है तो इसको हम बोल देते हैं स्मॉल ट्रैकिया, स्मॉल ट्रैकिया, ठीक है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। अब ये जो ट्रैकिया क्या हो रहा है, छोटा वाला ट्रैकिया मल्टीपल इससे ब्रांचेज अराइज हो रहा है, इसमें से छोटा छोटा ट्रैकिया से कुछ निकल रहा है। ये जो निकल रहा है इसको हम बोलते हैं ट्रैकियोल। क्या बोलते हैं? ट्रैकियोल, ट्रैकियोल, ठीक है, समझ में आया। स्पाइरेकल्स को हम लोग क्या किए, एक स्पाइरेकल को खोल कर देखे, ठीक है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। हेडिंग डालिए, respiration through trachea, respiration through trachea, trachea से होने वाला Respiration, ठीक है, Respiration through ट्रैकिया, या आप कह सकते हो स्पाइरेकल्स, Respiration through स्पाइरेकल्स, ठीक है, या इसको आप कह सकते हो ट्रैकियल Respiration, क्योंकि ट्रैकिया से Respiration होता है तो इसको बोला जाता है ट्रैकियल Respiration, ट्रैकियल Respiration. समझ में आया? हम लोग क्या किए, इंसेक्ट का ये जो स्पाइरेकल्स है, ओपनिंग है, इसको खोल कर देखे कि उसका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो कैसा है, तो ऐसा है, उसके अंदर में ऐसा है, ठीक है। ये जो ट्रैकियल Respiration है ये देखा जाता है इंसेक्ट के केस में। किसमें देखा जाता है? इंसेक्ट, कीड़ा मकोड़ा के केस में देखा जाता है। जैसे इसका इंसेक्ट का एग्जाम्पल कुछ बताइए, आपको सबको पता है, सबसे कॉमन जो बोर्ड पर बना हुआ है कॉकरोच, जिसके ऊपर आप वॉर करते हो। क्या चीज से वॉर करते हो? चप्पल से। और उसके बाद आता है मक्खी, घर में वाला मक्खी, जिसको आप पकड़ लेते हो उड़ते हुए और बड़ा मजा आता है पकड़ने के बाद। इसका हत्या नहीं किया जाता है, अगर कोई हत्या कर देता है तो उसको बोला जाता है तुम्हारे ऊपर पाप चढ़ेगा, इसके डर से कोई इसको नहीं मारता है। ये बड़ा भाग्यशाली है, जबकि बहुत बड़ा कैरियर है डिजीज का, बहुत ज्यादा बीमारी फैलाता है हाउस फ्लाई। जैसे और इंसेक्ट का एग्जाम्पल बताइए, राम जी का घोड़ा, ग्रासहॉपर, ठीक है, इसको छाप लीजिए, ठीक है। इसमें क्या है, इस सबके पास क्या है, small opening on the side of their body, small opening on the side of their body. सबके पास क्या है, small openings on their side of the, उसके बॉडी के साइड में क्या है, स्मॉल ओपनिंग है, small opening on their side of the body, ठीक है। किसी को कोई समस्या नहीं, छापिए, छाप लिए, इतना तो लिख लिए होगे, यह डायग्राम बन चुका है। अरे भाई मजा आ रहा है, आज लास्ट लेक्चर है, आज तो मजा आना चाहिए भाई। चलिए, क्या है, स्मॉल ओपनिंग प्रेजेंट है, उस ओपनिंग को हम लोग क्या बोलते हैं बोलिए? अरे यार बोलते क्यों नहीं हो, स्पाइरेकल, स्पाइरेकल्स, उस ओपनिंग को हम क्या बोलते हैं, स्पाइरेकल्स। स्पाइरेकल्स कहां से कनेक्टेड है? Spiracle connected to tube, spiracle connected to tube, उस ट्यूब का नाम क्या है, ट्रैकिया। क्या नाम है, ट्रैकिया। उस ट्यूब का क्या नाम है, ट्रैकिया। वो क्या है, further branches, further branch into smaller tube, ठीक है। ये जो ट्रैकिया है वो आगे फर्दर Branches into smaller tube, smaller tube known as tracheoles, जिसको हम क्या बोलते हैं? ट्रैकियोल्स, ठीक है, ट्रैकियोल्स। और ये जो ट्रैकियोल होता है वो क्या होता है? कांटेक्ट में होता है विद दी बॉडी सेल्स। ये जो ट्रैकियोल होता है ये होता है contact with the body cells, body cells, ठीक है। ये जो ट्रैकियोल है ये पूरे बॉडी में बिछा होता है, ठीक है, पूरे बॉडी में बिछा होता है, पूरे सेल्स से वो कनेक्टेड होता है। Tracheole connected with body cells. अबे यार तू क्यों उलट फिर कर रहा है, ठीक है, किसी को कोई समस्या नहीं। चलिए इतना छाप लिए। चलिए वो बॉडी सेल से कांटेक्ट में होता है। ऑक्सीजन रिच एयर कहां मूव करके जाता है? ऑक्सीजन रिच एयर मूव्स कहां करके जाता है बताइए? ऑक्सीजन वाला जो एयर होगा वो कहां जाएगा? सबसे पहले ओपनिंग में, जिस ओपनिंग का नाम क्या है बताइए, क्या नाम है? स्पाइरेकल्स। ऑक्सीजन रिच एयर कहां मूव करके जाएगा? स्पाइरेकल्स में, इस ओपनिंग में, ठीक है, कहां जाएगा? स्पाइरेकल्स में। उसके बाद वो कहां जाएगा? एक ट्यूब में, जिस ट्यूब का नाम क्या है? चलिए इस ट्यूब का नाम क्या है? ट्रैकिया। ट्रैकिया, एरो सही से बनाइएगा। वो ट्यूब कहां गया? ट्रैकिया में। वो ट्यूब कहां गया? ट्रैकिया में। उसके बाद वो ट्यूब कहां गया? ट्रैकिया से कहां गया? ट्रैकियोल्स में। कहां गया? ट्रैकियोल्स में। किसी को कोई समस्या नहीं। और ट्रैकियोल क्या है? पूरे बॉडी में बिछा हुआ है, रिच एवरी सेल्स, ठीक है। क्या होगा? ये जो ट्रैकियोल्स है वो रिचेज एवरी सेल्स, वो पूरे बॉडी के सेल्स में क्या होगा? बिछा होगा ये ट्रैकियोल, ठीक है। किसी को कोई समस्या नहीं, छापिए इसको, छाप लिए, ठीक है।
छाप लिए, क्या होगा, सारे सेल्स में चला जाएगा। जैसे ह्यूमन बीइंग के केस में क्या था, पूरा जितना भी CO2 है वो ब्लड को दे देता था, वैसे ही क्या होगा, ऑक्सीजन क्या हुआ, उसके ऑक्सीजन गया स्पाइरेकल्स के थ्रू ट्रैकिया में, ट्रैकिया से ट्रैकियोल में, ट्रैकियोल से पूरे सेल्स में पहुंचा, और क्या होगा, ट्रैकियोल पूरे सेल में बिछा हुआ है, सबको ऑक्सीजन देते जा रहा है और CO2 सबसे पकड़ के ले भी लेगा और बाहर निकाल देगा। मजा आ रहा है सभी को पढ़ने में, ठीक है। क्या है, रीचेज एवरी सेल्स, ठीक है, सारा सेल्स तक पहुंच गया। सिमिलरली CO2 इंटर, उसके बाद क्या होगा, उसी प्रकार से सिमिलरली CO2 कहां इंटर कर जाएगा, CO2 इंटर्स कहां पर, ट्रैकियोल्स, ट्रैकियोल्स। क्या हुआ सब फिर से हम लोग समझेंगे। CO2 क्या होगा, ट्रैकियोल में चला जाएगा। उसके बाद ट्रैकियोल से कहां जाएगा, CO2 जो कचरा लेकर आएगा, ट्रैकियोल से कहां जाएगा, ट्रैकिया में, ट्रैकिया में, ट्रैकिया से कहां जाएगा, ये ट्रैकिया से होते हुए स्पाइरेकल्स के थ्रू बाहर निकल जाएगा CO2। ऐसे ही होता है Respiration in other animals, ठीक है। इसीलिए इसको हम क्या बोल दिए, ट्रैकियल Respiration, क्योंकि इसमें ट्रैकिया बहुत बड़ा रोल प्ले किया, ठीक है। So this type of respiration known as tracheal respiration. छापिए इसको, मजा आ रहा है सभी को पढ़ने में, किसी को कोई समस्या? अरे समस्या है तो बोलो ना यार, मजा आया, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं Respiration through स्किन। समझ में आ गया कैसे कैसे गया? फिर से चलिए एक बार रिवाइज करा देता हूं। किसी को हड़बड़ी तो नहीं है कि पांच मिनट में सब पढ़ा दीजिए, ऐसा कमेंट खूब आता है मेरे चैनल पर। चलिए क्या कराना था, थोड़ा सा रिवीजन रिकैप करा देता हूं, रिकैप, ठीक है। क्या मैं बताया था, ये मान लिए कॉकरोच है या दूसरा इंसेक्ट है, इसके बॉडी के साइड में क्या है, ओपनिंग है। इस ओपनिंग का क्या नाम है, स्पाइरेकल्स, ठीक है, स्पाइरेकल्स। ये क्या हुआ, स्पाइरेकल्स को हम लोग क्या कर रहे हैं, बड़ा करके देख रहे हैं, बड़ा करके। वो क्या हुआ, ये क्या है, स्पाइरेकल्स। स्पाइरेकल्स क्या चीज में ब्रेक हुआ, स्पाइरेकल्स ट्रैकिया में, ट्रैकिया में। ये है बड़ा ट्रैकिया और ये है स्मॉल वाला ट्रैकिया, स्मॉल वाला। और ट्रैकिया क्या होगा, छोटे छोटे ट्यूब में ब्रेक होगा, जिस ट्यूब का नाम है ट्रैकियोल्स, ट्रैकियोल्स, ठीक है। नीचे भी होगा, यहां भी होगा, ऐसा नहीं है कि एक ही जगह होता है, ठीक है, हर जगह होगा ट्रैकियोल्स। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। चलिए कहाँ गया, चलिए आ जा तू भाई। ऑक्सीजन क्या हुआ, यहां से इंटर किया, ऐसे ऐसे गया, ऐसे एवरी सेल्स तक पहुंच जाएगा। जो इंसेक्ट है उसके पूरे सेल्स में पहुंचा रहेगा ये, ऐसे ऐसे ऐसे, ये ऐसे जाएगा, ये ऐसे जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, जितना भी सेल्स में कचरा रहेगा सबको लेके आएगा फिर से ऐसे। ये क्या है, CO2, CO2 का एरो ऊपर की, कचरा, कचरा मतलब CO2 बाहर निकालेगा, CO2 बाहर निकालेगा। कहाँ से निकल रहा है, समझ में आ रहा है सभी लोगों को, कहाँ से निकल रहा है, बॉडी सेल्स से निकल रहा है। इस डायग्राम को आप लोग थोड़ा सा बनाने का कोशिश कीजिएगा। ये क्या है, CO2 निकल रहा है, CO2 निकल रहा है, ठीक है। ये हुआ किसके केस में, Respiration, इंसेक्ट के केस में, कीड़ा मकोड़ा के केस में। अब हम लोग बात करते हैं Respiration through चमड़िया। ये चमड़िया क्या होता है, अरे चमड़िया मतलब होता है चमड़ा, स्किन जिसको बोला जाता है। हम्म, तो क्या करना है आपको, क्या करना है, पढ़ना है और क्या करना है, पढ़ना तो पड़ेगा ना, नहीं पढ़ोगे तो क्या करोगे, बकरी चराओगे या भैंसी। हम लोग के घर पर बोला जाता है अगर नहीं पढ़ोगे बेटा तो भैंसी चराना। भैंसी, भैंसी क्या होता है पता है, बफलो, भैंस, उसको बोला जाता है हम लोग के इधर सबको, बेटा पढ़ ले नहीं तो गाय भैंस तो तेरे लिए रखा हुआ है जिसको तुम लोग चराना, ग्रेज करना।
बड़ा कॉमन ट्यून होता है लोगों का यहाँ पर, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे respiration through skin. Respiration through skin, आप स्किन से Respiration करते हो, करते हो कि नहीं? क्या बात है, अरे नहीं करते हो, कहां से Respiration करते हो? मिल गया जवाब, गुड। चलिए Respiration through स्किन ये किसके केस में होता है? अर्थवर्म केस में, ठीक है, और मेढक के केस में जो आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये कहाँ होता है? अर्थवर्म केस में। Exchange of gases take place through by diffusion, इसमें भी क्या होगा? Exchange of gases takes place by diffusion. क्या होगा इसके केस में? जो गैस का एक्सचेंज होगा अर्थवर्म केस में वो होगा बाय डिफ्यूजन। क्या चीज के थ्रू? स्किन के थ्रू, थ्रू स्किन। और अर्थवर्म का स्किन कैसा होता है? भींगा हुआ, तो मॉइस्ट स्किन, ठीक है, मॉइस्ट स्किन, भींगा हुआ चमड़ा के थ्रू Respiration होगा। जैसे हम लोग के पास नाक होता है ना, वैसे ही अर्थवर्म अपने बॉडी के चमड़ा से करता है। अर्थवर्म, इसके बारे में डायग्राम नहीं बनाना है अर्थवर्म का, ठीक है। अर्थवर्म का जो स्किन होता है वो कैसा होता है? भींगा होता है। कभी छू कर देखिएगा अर्थवर्म को तो भींगा हुआ रहेगा और चिपचिपा रहेगा, स्लाइमी, स्लाइमी मतलब चिपचिपा स्किन, ठीक है। और Respiration जो स्किन से होता है, Respiration through स्किन के लिए हम लोग कौन सा वर्ड यूज करते हैं, कौन सा टर्म बोलो, कान में बोलो, हाँ गुड। क्या बोलते हैं हमको भूल गए, छोड़ दूं क्या? नहीं छोड़ूंगा। कुटेनियस Respiration मतलब respiration through skin, respiration through चमड़ा, ठीक है, हो गया, किसी को कोई समस्या नहीं। चलिए बस इतना ही आपको पढ़ना था Respiration through स्किन के बारे में। जैसे और भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं ना, यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, जैसे आपका बॉडी, रुक जाइए इसको पहले छाप लीजिए तब इसको बताते हैं।
छाप लिए, गुड। Respiration through स्किन में अर्थवर्म के बारे में बस आपको बताना था, बस इतना ही बताना था, इससे ज्यादा नहीं। अर्थवर्म में कैसे होता है? डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या होता है नहीं पढ़ना है अभी। डिफ्यूजन का मतलब समझिए, सीधे उसके बॉडी से बाहर निकल जाता है और बाहर से अंदर घुस जाता है। कैसे कैसे जाता है ये सब अभी आपको नहीं पढ़ना है, ये बहुत हाई लेवल हो जाएगा जो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा। कि बता दूं, थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ, छोड़ो नहीं बताऊंगा, ठीक है। ऑर्गेनिज्म जो होता है, ऑर्गेनिज्म मतलब जो जिंदा है, जिंदा है मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म। इसको हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, सबको पता होगा। ये जैसे हम लोग लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जैसे प्लांट लिविंग ऑर्गेनिज्म है, वैसा ही सब लिविंग ऑर्गेनिज्म है। तो इसको हम लोग दो कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला जो है वो है यूनिसेलुलर। कैसा? यूनिसेलुलर। और second one is multicellular. Uni का मतलब होता है सिंगल, मल्टी का मतलब होता है मेनी। सेल्यूलर का मतलब सबको पता है क्या चीज का बना होगा, सेल का बना होगा। सेल्यूलर मतलब सेल का बना होगा। ऐसा ऑर्गेनिज्म जो सिर्फ एक सेल का बना हो उसको हम क्या बोलेंगे? Unicellular. Organism made from single cell, single cell, जो सिंगल सेल से बना हो, सिंगल मतलब एक सेल का होगा, इतना छोटा, इतना छोटा कि दिखेगा भी नहीं आपको। और जैसे हम लोग क्या है, बहुत सारा सेल से मिलकर बने हुए हैं, बहुत सारा सेल्स। ये क्या है? Organism made from many cells, multiple cells, known as multicellular. Unicellular का एग्जाम्पल किसी को पता है क्या है? अमीबा। और आपका जाना पहचाना दोस्त चप्पल शेप वाला पैरामीशियम, हम्म, सबको पता है। चलिए और इसका एग्जाम्पल बताइए मल्टी सेल्यूलर का, जैसे इंसान, कुत्ता, वो जो स्नेक आपके घर में आ जाता है कभी-कभी, वो उस, इसका भी हत्या किया जाता है बहुत जगहों पर। ऐसे इसको हत्या करना पाप माना जाता है किसी किसी धर्म में, बट लोग हत्या कर ही देता है क्योंकि उसको डर लगता है कि घर में घुस जाएगा, कहीं काट लेगा।
ठीक है, तो सब क्या है, जो आप इंसेक्ट देखते हो सब क्या है, बहुत सारा सेल से मिलकर बना हुआ है। जो कीड़ा मकोड़ा आप देखते हो, जैसे मच्छर जो देखते हो, क्योंकि मच्छर मुझे बहुत ज़्यादा परेशान करता है इसलिए इसका नाम लिखा। अभी कभी आता है कैमरा के मुंह पर जाकर बैठ जाता है, दो मिनट बैठा रहता है, मुझे पता नहीं लगता है और पूरा वीडियो खराब कर देता है। तो उसका हत्या करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए भाई? देखिए अभी उड़ रहा है यहाँ पर, वे पकड़ा ना यार। चलिए क्या बात है, एक हत्या हो गया मच्छर का। देखिए दिखा, गुड, अरे दिखा कि नहीं? और बड़ा करके देखिए जूम। चलिए एक मच्छर का मैं हत्या कर दिया। तो यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल क्या है? अमीबा और पैरामेशियम। ठीक है, इसमें जो गैसियस एक्सचेंज होता है, जैसे अमीबा हम लोग बनाते हैं, ये क्या है? अमीबा। ठीक है, अमीबा ये क्या है? अमीबा। क्या है? अमीबा। ऑर्गेनिज्म है, यूनिसेलुलर है अमीबा। ठीक है, और इसके बीच में एक बॉल पाया जाता है, बॉल, बॉल मतलब समझते हो ना, गेंद खेलने वाला। इस गेंद को हम बोलते हैं न्यूक्लियस, न्यूक्लियस। ठीक है, ठीक है। और ये जो अमीबा है इसका एक बाउंड्री होगा, दीवार होगा, इस दीवार को बोला जाता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्या बोला जाता है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन, या इसी को हम खुश होकर कह देते हैं सेल मेम्ब्रेन। क्या बोल देते हैं? Cell membrane. तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होगा सिर्फ एक ही सेल का बना होगा, ऐसा ऑर्गेनिज्म। तो उसमें गैसियस एक्सचेंज क्या चीज के थ्रू होगा? थ्रू प्लाज्मा मेम्ब्रेन। इसी के थ्रू तो होना है, इसी के थ्रू प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये जो बाउंड्री है इसी के थ्रू। प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या है? बाउंड्री। ठीक है, तो इसके केस में कैसे होगा? थ्रू प्लाज्मा मेम्ब्रेन। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। ठीक है, exchange of gases occur by diffusion. इसमें कैसे होता है? Exchange of gases occurs by diffusion. Diffusion के थ्रू होगा। देखिए डिफ्यूजन हो रहा है, इसमें से निकलेगा, बाहर निकलेगा और अंदर घुसेगा। अंदर क्या घुसेगा? O2, बाहर आएगा CO2। तो exchange of gases occur by diffusion. क्या चीज के थ्रू? सबको पता है, through PM, PM prime minister. Good, क्या बात है, गधा। प्लाज्मा मेम्ब्रेन किसके थ्रू? Plasma membrane. सर हम गधा नहीं, अच्छा बच्चा है। आ, अरे पढ़ते हो नहीं, एक क्वेश्चन पूछने पर गलत बताते हो। चलिए हो गया, किसी को कोई समस्या नहीं। अब मेढक के बारे में तो सबको पता है, अभी मैं तुरंत पढ़ाया और क्वेश्चन भी मैं आपसे पूछा था। मैं आशा करता हूं कि आप क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में लिखे होंगे। अगर नहीं लिखे हैं तो तो अभी कुछ नहीं बोलूँगा, टेंशन नहीं लीजिए। क्लास टेंथ वाले को मैं पता चलाऊंगा कि क्या होता है जवाब नहीं लिखना, बड़ा मजा आएगा। बस दो तीन महीना बाद पिक्चर रिलीज होगा, अभी तो ये सब ट्रेलर है, बहुत मजा आएगा। आप लोग बच जाइएगा, आप लोग को बड़ा मजा आएगा। बट पूरा कंटेंट पड़ा रहेगा, सो कर देखिएगा लेक्चर, पूरा क्लास एट्थ कंप्लीट रहेगा। क्लास एट्थ का तो बहुत कम लेक्चर आता है, जानबूझकर मैं मैं नहीं डालता, पढ़ता ही नहीं है कोई। एट्थ वाला को लग तो लगता है पता नहीं कोई रोड छाप आदमी पढ़ा रहा है, ठेला चलाने वाला। कभी कभी तो कमेंट भी आता है इस टाइप का। चलिए, मेढक में कैसे कैसे Respiration होता है? सबसे पहला मॉइस्ट, मॉइस्ट स्किन से, चमड़ा से। दूसरा Respiration क्या है? जल्दी बोल, लंग से। तीसरा क्या है? सबको पता है, बको फेरेंजियल। ठीक है, किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। उसका स्किन कैसा होता है? यहीं पर तो लिख दिया, मॉइस्ट, मॉइस्ट स्किन है, यहां पर लिखा हुआ है। और कैसा होता है? मेढक का भी स्किन जो होता है वो छहलने वाला होता है, स्लिपरी। मेढक को पकड़िएगा हाथ से कूद के भाग जाएगा, कभी पकड़ने का ट्राई कीजिएगा। ठीक है, ये स्किन से डिफ्यूज, स्किन से कैसे करता है Respiration? By diffusion. ये मैं स्टार्टिंग में आपसे पूछा था बट बता दिया था उस टाइम। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। लंग से कब करता है Respiration? जब वो जमीन पर होता है। और भी बहुत सारा कंडीशन है, हर ज-, हर जगह पर हर तरीके से करता है, जिसके बारे में आपको नहीं पढ़ना है। और बकोफेरेंजियल कैविटी से करता है Respiration. किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। इसको भी लिख लीजिए, कॉपी थोड़ा भरना चाहिए ताकि देखने में सुंदर लगे। ठीक है, छाप लिए। क्या पढ़ना है अब? Respiration through gills. यहाँ पर बहुत सारा वायर वगैरह बिछा हुआ है, सब वायर सब गंदा सब है, मतलब गंदा मतलब समझ रहे हो ना, पुराना हो चुका है एक साल का, तो सबको अब मुझे चेंज भी करना, नहीं तो एक दिन करंट मार देगा हमको। अब अच्छा तार लगाऊंगा, इतना अच्छा कि करंट ना लगे, क्योंकि यहाँ का सब तार सब पुराना हो चुका है।
हम्म, अब क्या पढ़ना है आपको? Respiration through gills, गलफड़ा, Respiration through gills. मछली कभी देखे हो? हम्म, मछली देखे हो? मछली के पास क्या होता है? गलफड़ा। हम्म, बहुत गंदा मछली बन गया। चलिए जो बना सब सही है। यहाँ पर हम आंख बना दिए। अरे स्पेशल टाइप का मछली है, हंसना मना है। चलिए गुड। चलिए ये मछली बन गई, ठीक है। चलिए आप कैसे बनाइएगा आप जानिए, हमको नहीं पता है, आपको मछली बनाना है। ये हो गई मछली, ठीक है। ये क्या है? मछली है, मछली। अब मछली कैसे Respiration करती है इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो मछली जो होती है वो Respiration करती है gills के थ्रू, through gills. मछली का रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या है? रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या है? बोल बोल बोल। गलफड़ा, gills से, ठीक है। मछली हम लोग थोड़ा अब यहां पर शिफ्ट कर लेते हैं, इसको थोड़ा पहले आप छाप लीजिए, छाप लीजिए। Respiration gills से हो रहा है, इसका मतलब क्या है बताते हैं, छाप लिए। चलिए यहां पर अब हम लोग इसको शिफ्ट कर देते हैं। गंदा सा हम लोग एक मछली बनाए, सड़ा हुआ सा मछली, पोलियो मारा हुआ मछली, ठीक है। और थोड़ा सा इसको फ्रेश हम लोग करते हैं, ठीक है। मछली है, समझ लीजिए मछली है। अब हम लोग को क्या करना है कि मछली से कैसे Respiration होता है। चलिए अब थोड़ा समझिए, मछली कहाँ रहती है? कहाँ रहती है बोल? पानी में। मछली कहाँ रहती है? पानी में। पानी का फॉर्मूला क्या होता है? H two O, H two O. तो पानी में क्या होगा? हाइड्रोजन भी होगा और ऑक्सीजन भी होगा। Respiration में मछली को क्या लेना है? ऑक्सीजन, ठीक है। ऑक्सीजन इसको मिलना चाहिए ताकि इसका फूड का ब्रेकडाउन हो सके। तो पानी से मछली क्या करती है? ऑक्सीजन को लेती है through gills, ठीक है।
To obtain oxygen dissolve in water. क्या करता है? To obtain oxygen dissolve in water, dissolve in water, ठीक है। पानी में क्या होता है? ऑक्सीजन क्या होता है? डिजॉल्व होता है, ठीक है। ये जो पानी है, पानी में क्या होता है? गैस सब डिजॉल्व होता है, तो उसी में ऑक्सीजन भी डिजॉल्व होता है पानी में, तो उसी को मछली ले लेती है, ठीक है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं। क्या चीज के थ्रू? gills के थ्रू, गलफड़ा के थ्रू। गलफड़ा क्या है सबको पता है? gills क्या है? प्रोजेक्शन ऑफ चमड़िया, स्किन। मछली का जो ये चमड़ा है उसमें से एक बाहर निकला हुआ सा स्ट्रक्चर है, आउटग्रोथ है, बाहर निकला हुआ है, जिसको हम क्या बोलते हैं? प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन मतलब आउटग्रोथ, ठीक है। क्या है? आउटग्रोथ है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं, ठीक है। अब ये जो gills होता है वो पतला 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 गिल फिलामेंट से बना हुआ है। देखिए गिल फिलामेंट पतला पतला, ठीक है, ठीक है, पतला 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 बना होता है पीछे की ओर, ठीक है। क्या है? Gill filament. अब शांति से बैठना भाई, ठीक है। Made up of large number of gill filament. Gills क्या है? Made up of large number of gill filaments. ये पतला पतला बहुत सारा संख्या में गिल फिलामेंट्स है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या, ठीक। अब ये जो गिल फिलामेंट होता है, गिल फिलामेंट होता है, वहां पर ब्लड का रिचली सप्लाई होता है। ये जो गिल का जो पतला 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 फिलामेंट है, इसके चारों तरफ क्या होता है? ब्लड का सप्लाई। क्या होता है? जैसे इंसान के केस में क्या था? ब्लड का सप्लाई। वैसे ही इसमें क्या होता है? इसके चारों तरफ ब्लड सप्लाई होता है, ब्लड सप्लाई। और इसी ब्लड सप्लाई के थ्रू गैसियस एक्सचेंज होता है, ठीक है। Richly supplied with blood capillary. क्या है? Richly supply with blood capillary. Blood capillary यहां के चारों तरफ रिचली सप्लाइड है, पूरा भरा हुआ है, रिचली सप्लाइड, ठीक है। चलिए इतना छाप लिए।
किसी को इतना में कोई समस्या? कोई समस्या नहीं? अरे कोई समस्या है तो बोलना यार, कोई समस्या नहीं होना चाहिए। क्या समस्या होगा? कुछ नहीं होगा। क्या होता है? पानी इंटर करता है मछली के कहां पर? पानी मुंह में इंटर करता है, मुंह से उसका होता है गलफड़ा कनेक्टेड। वो कहां पर चल के जाता है पानी? Flows over the gills, flows over the gills. उसका पानी फ्लो करके कहां पहुंचता है? गलफड़ा के पास। मुंह से होते हुए गलफड़ा के पास पानी पहुंचता है। Flows over the gills. क्या होता है? ऑक्सीजन डिजोल्व होता है पानी में। क्या होता है? ऑक्सीजन डिजोल्व होता है पानी में। अभी मैं आपको तुरंत बताया, ऑक्सीजन डिजोल्व होता है पानी में, ठीक है। वो जो एच टू ओ होता है ना, उसमें ऑक्सीजन बहुत सारा होता है अंदर में, डिजोल्व होता है, घुला होता है, ठीक है, ठीक है। और क्या होता है, ये जो ब्लड कैपिलरी है इससे क्या होगा, डिफ्यूज कर जाता है ऑक्सीजन, मतलब उसके अंदर चला जाता है बाय डिफ्यूजन। डिफ्यूजन के थ्रू वो कहाँ चला जाता है, ब्लड के पाइप में, ब्लड कैपिलरी में। क्या होगा, ब्लड कैपिलरी में वो चला जाएगा, ठीक है। और जो सी ओ टू प्रेजेंट होगा, सी ओ टू प्रेजेंट कहाँ, कैपिलरी में, उसको क्या करेगा, बाहर भी निकाल देगा। उसको क्या करेगा, बाहर भी निकाल देगा। डिफ्यूजर इनटू द वाटर, क्या करेगा, डिफ्यूजेज इनटू द वाटर, उसको डिफ्यूज करके बाहर भी निकाल देगा, डिफ्यूजेज इनटू द वाटर, ठीक है। किसी को कोई समस्या? ठीक है, किसी को कोई समस्या, कोई समस्या नहीं होना चाहिए। उसके बाद क्या होता है कि जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, क्या हुआ, ब्लड में चला गया ऑक्सीजन, तो जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो कैपिलरी से जो लिया जाता है वो हार्ट को दे दिया जाता है। क्या होता है, इंसान का केस सेम टू सेम याद कर लीजिए। जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है कहां से आता है, फ्रॉम कैपिलरी, वो जो ब्लड वेसल्स है उससे आता है, वो कहां दे दिया जाता है, हार्ट को दे दिया जाता है। समझ आ रहा है कि वो जा रहा है ऊपर से, अरे भाई कोशिश करो आएगा समझ में। कहां दे दिया जाता है, हार्ट में। और हार्ट क्या करता है, पूरे बॉडी पार्ट में पंप करके पहुंचा देता है। नहीं समझ में आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है भाई, कोशिश करो, एक बार देखिए, दो बार देखिए, नोट्स पांच बार पढ़िए, छह बार पढ़िए, अपने आप आ जाएगा समझ में। अगला चैप्टर भी पढ़िए, ऐसा नहीं कि एक ही चैप्टर को कमांड करने लगे, क्योंकि सबका कनेक्शन अगले चैप्टर से भी है। जब आपको ट्रांसपोर्टेशन पढ़ाया जाएगा तब आपका पूरा डाउट क्लियर होगा, ठीक है। पंप होकर डिफरेंट पार्ट्स में चला जाता है, ठीक है। छाप लीजिए इसको। अब तो पढ़ाने का जरूरत नहीं है Respiration इन प्लांट, कितना बार मैं पढ़ा दिया, क्या पढ़ाऊं अब, बट पढ़ाना तो मेरा जिम्मेदारी है, तो पढ़ाना तो पड़ेगा भाई। चलिए अब क्या पढ़ना है, Respiration इन प्लांट। प्लांट के अंदर Respiration अब आपको पढ़ना है। ये तो बड़ा कॉमन है, बड़ा सिंपल भी है, ठीक है, सिंपल है ना, किसी को कोई समस्या है? चलिए सही साफ हो गया। हाँ। चलिए Respiration प्लांट में कहाँ कहाँ से होता है, यहाँ पर हम लोग डायग्राम बनाएंगे, थोड़ा साफ सुथरा कर लेना चाहिए, जहाँ पर भी बैठे वहाँ पर थोड़ा साफ सुथरा कर लेना चाहिए। ये मान लेते हैं पत्ता है, पत्ता, पत्ता में क्या पाया जाता है, ये क्या है, पत्ता सब है, पत्ता है। पत्ता में क्या पाया जाता है, ओपनिंग। ओपनिंग ये आप पढ़े थे पहले। इस ओपनिंग को हम लोग क्या करते हैं, बड़ा करके देख लेते हैं, मैग्नीफाई करके, अ, बड़ा करके हम लोग देख लेते हैं। मान लेते हैं ये ओपनिंग इतना बड़ा कर लिए हम लोग, बड़ा करके देख रहे हैं, बड़ा करके। जब इसको बड़ा करके देखिएगा तो इसमें से ऐसा नजर आएगा, काजू जैसा, किडनी शेप का। बट ये रियल में कैसा होता है ना, ये आपको क्लास टेंथ में पढ़ना बड़ा मजा आएगा पढ़िएगा तो। ये जो काजू है, जब इसके बारे में आप रियल में जानिएगा तो शौक हो जाइएगा। ऐसा ऐसा बहुत सारा होता है, ठीक है, ठीक है, बहुत सारा होता है। और पूरा में कुछ कुछ जोड़ जार दीजिए, जैसे पाइप उइप जोड़ जार दीजिए, ठीक है, ठीक है। इसमें क्या किया हम लोग, चार गो काजू बना दिए, चार गो काजू जोड़ दिए। यही है। प्लांट में क्या पाया जाता है, एक छोटा सा ओपनिंग, जिसको हम लोग बोल देते हैं स्टोमाटा, ठीक है, ओपनिंग पाया जाता है। हम लोग क्या किए, ओपनिंग को मैग्नीफाई करके देख लिए। ओपनिंग में जब मैग्नीफाई किए तो ये क्या है, स्टोमाटा। हम लोग को क्या दिखा, स्टोमाटा, जिसके बारे में आप पढ़ चुके हैं। क्या होता है, गैसियस एक्सचेंज होता है, प्लांट कैसे खाना बनाता है, सब पढ़े होइएगा, ठीक है।
आपको पता है प्लांट क्या है? लिविंग है। बैक यार, लिविंग है, लिविंग मतलब जिंदा है, तो जिंदा है तो इसको भी एनर्जी का जरूरत होगा। तो ये एनर्जी कहां से लाएगा? बाय Respiration, ठीक है, मतलब इसको भी Respiration का जरूरत है, ठीक है, मतलब प्लांट को भी Respiration का जरूरत है, मतलब प्लांट को भी गैस का एक्सचेंज करना है, exchange of O2 and CO2, इसको भी क्या करना है? Exchange of oxygen and carbon dioxide, plant को भी करना है एक्सचेंज ऑफ O2 और CO2। ये होता कैसे है? अकर्स थ्रू स्मॉल, छोटा छोटा क्या है? पोर्स, उसको हम क्या बोलते हैं पोर को? नोन एज स्टोमाटा। इस पोर को क्या बोला जाता है? स्टोमाटा, ठीक है। Occurs through small pore called stomata. इसका सिंगुलर होता है सिंगुलर स्टोमा, ठीक है। इसका कहीं कहीं पर ऐसा लिखा मिलेगा, सिंगुलर जो होता है वो होता है स्टोमा। स्टोमा मतलब एक पीस और स्टोमाटा मतलब बहुत सारा पीस, ठीक है। Present at the surface of leaf, ये सब कहाँ स्टोमाटा प्रेजेंट है? प्रेजेंट कहां पर है? Present at the surface of leaf. ये पत्ता का जो सरफेस होता है उस पर पाया जाता है, वो भी नीचे वाले सरफेस पर ज्यादा होता है, ये आप क्लास टेंथ में पढ़िएगा, ठीक है। स्टोमाटा सिर्फ पत्ता पर नहीं पाया जाता, प्लांट का जो स्टेम होता है, स्टेम क्या होता है पता है ना? जैसे ये प्लांट है, ये क्या है? प्लांट है, प्लांट, ये प्लांट है, ठीक है, ये ग्राउंड है, ये इसका रूट है। तो ये वाला जो मेन वाला जो एक्सिस है इसको हम क्या बोल देते हैं? स्टेम, और नीचे क्या है? रूट है, ठीक है। ये जो इतना जो पार्ट है ये पूरा स्टेम है, ये वाला जो पोर्शन है स्टेम है, ठीक है। किसी को कोई समस्या? कोई समस्या नहीं, ठीक है। तो जो ग्रीन स्टेम होता है उस पर भी पाया जाता है स्टोमाटा, और लीफ में पाया जाता है, और यंग ग्रीन स्टेम में, हरा स्टेम जो यंग होता है, जवान होता है, मतलब जवान मतलब कम दिन का होता है, ठीक है। इसको छाप लीजिए, सॉरी छाप लिए थे कि नहीं? आई होप छाप लिए होंगे, नहीं छापे थे तो पीछे जाकर छापिए।
समझ में आ गया इतना? क्या है? यंग ग्रीन स्टेम और पत्ता में पाया जाता है, ठीक है। किसी को कोई समस्या? अब जितना स्टोमा होता है, स्टोमा ये क्या है, एक, एक को अगर हम कंसीडर किए स्टोमा, स्टोमा, अगर पूरे को ले लिए तो स्टोमाटा, ठीक है। ये क्या है? सिंगल स्टोमा, स्टोमा। आप लोग कॉपी गंदा नहीं कीजिएगा, ठीक है, जो जो बाद में लिख रहा हूं उसको छोड़ दीजिएगा, ठीक है। जितना स्टोमा है, एक पीस, स्टोमा मतलब वन पीस, ठीक है। एक स्टोमा को हम लोग क्या कर रहे हैं, सर्जरी कर रहे हैं। वो कैसा होता है, एक स्टोमा को हम लोग देख रहे हैं तो वो गार्डेड है, मतलब इसके बगल में दो गो गार्ड बैठा हुआ है, स्टोमा के बगल में दो गो गार्ड है। कैसा गार्ड है? किडनी शेप। कैसा है? दो किडनी शेप गार्ड बैठा हुआ है, दो किडनी शेप गार्ड है, जिसको हम बोल दिए गार्ड, ठीक है। और ये सेल का बना होता है तो इसको हम कह देते हैं गार्ड सेल, दो गो गार्ड बैठा हुआ है, गार्ड सेल, ठीक है। अब गेट कब खुलेगा? अब गार्ड साहब दो गो बैठे हुए हैं तो गेट कब खोलेंगे? गेट तभी खोलेंगे जब सनलाइट आएगा, सनलाइट आएगा, पानी को निकालना होगा तभी जाकर गेट खुलेगा। प्लांट में यही ना गार्ड का काम होता है। जैसे आपके स्कूल में जो गार्ड साहब होंगे क्या करते हैं, जब आप अंदर घुसते होइएगा तो स्कूल का गेट खोलते होंगे। अगर आप फ्लैट लेकर रहते हैं तब क्या होगा, जब अंदर जाइएगा तब गार्ड साहब गेट खोलेंगे। तो गार्ड का यही काम है। तो गार्ड क्या करेगा, प्लांट के केस में क्या चीज क्या चीज होता है, लाइट आएगा तो गार्ड साहब गेट खोलेंगे, जब लाइट जाएगा तो गेट बंद कर लेंगे, जब पानी निकालना होगा गेट खोलेंगे, जब पानी नहीं निकालना होगा गेट बंद कर लेंगे। यही ना होगा प्लांट में। गुड, क्या बात है, ठीक है। गार्ड साहब हम लोग देख लिए, गार्ड साहब का भी हम लोग काम समझ लिए। एक्सपेंशन और कंट्रैक्शन क्या चीज पर डिपेंड होगा, ये गार्ड साहब कब बंद होंगे कब खुलेंगे। ये एक्सपेंशन मतलब खुलना और कॉन्ट्रैक्शन मतलब सिकुड़ना, मतलब कहिए तो बंद होना। मतलब गेट कब ओपन होगा कब गेट क्लोज होगा, वो क्या चीज पर डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है आपको मैं क्या बताया, लाइट पे, वाटर पे। वाटर वेपर फॉर्म में जनरली निकलता है तो वाटर वेपर बुक में, ठीक है। वाटर कितना अवेलेबल है उसके अनुसार, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मतलब दिन में खुलता है रात में खुलता है, मतलब हमेशा खुला हो सकता है, ठीक है।
ठीक है, बस यही पढ़ना था आपके प्लांट के Respiration के बारे में। दो गो गार्ड साहब बैठे हुए हैं, ठीक है। प्लांट में छोटा छोटा और भी पोर पाया जाता है जो कि स्टेम के बार्क पर पाया जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं लेंटिसेल्स। क्या बोलते हैं? लेंटिसेल्स। लेंटिसेल्स ये क्या होता है? छोटा छोटा पोर है, जैसे स्टोमाटा पोर था वैसे ही छोटा पोर है। ये ऐसे प्लांट में छोटा छोटा पोर होता है। ये प्रेजेंट होता है बार्क ऑफ द स्टेम पर। कहां पर प्रेजेंट है? प्रेजेंट है bark of the stem. Stem जो है प्लांट का, जो ये स्टेम वाला पोर्शन है, कहाँ गया ये वाला जो पोर्शन है, ये भूरा कलर का जो प्लांट में आप देखते हैं ट्री सब में, मतलब आम वगैरह का पेड़ में, तो उसमें क्या है छोटा छोटा ओपनिंग पाया जाता है जिसको हम लेंटिसेल्स बोलते हैं। प्रेजेंट कहाँ होता है? बार्क ऑफ द स्टेम. ये भी हेल्प करता है गैसियस एक्सचेंज में, हेल्प करता है गैसियस एक्सचेंज। इसको छाप लीजिए जल्दी से, छाप लीजिए गैसियस एक्सचेंज, छाप लिए, छापिए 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 छाप लिए। मजा आ रहा है सभी को पढ़ने में? मजा आ रहा है तो हम क्या करें, आने दो मजा। क्या कीजिएगा, अगला चैप्टर पढ़ाइएगा और क्या ना। अब हो गया खत्म, अब सब खत्म, टाटा बाय बाय। अब क्या पढ़ाइएगा, अब हो गया सब सिलेबस खत्म। चलिए हाँ, तो यहाँ पर आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। थोड़ा मैं बोर्ड भी साफ कर लिया अपना, नहीं तो ऐसा ही गंदा छूट जाता है हमेशा, और ज़्यादा गंदा हो जाता है सूखने के बाद। यहीं पर आपका ये चैप्टर समाप्त होता है सात लेक्चर में। मजा आया पढ़ने में? अब आप, आप न्यूट्रिशन पढ़ चुके हैं, मतलब प्लांट कैसे खाएगा, एनिमल कैसे खाएगा, पढ़े थे ना। Nutrition in plant chapter number one, nutrition in animals chapter number two, और ये Respiration इन प्लांट एनिमल दोनों आप पढ़ लिए, ठीक है। और भी बहुत सारा ऑर्गेनिज्म के बारे में आप डाइजेशन के बारे में पढ़े थे, Respiration सब पढ़ लिए। अब हम लोग पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशन के बारे में, कैसे कैसे फूड ट्रांसपोर्ट होगा, तो वो भी चैप्टर बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। यहीं पर आपका ये चैप्टर समाप्त होता है। कैसी पढ़ाई चल रही है आपकी, अच्छे से पढ़ रहे हो कि नहीं? अच्छे से पढ़िए, नोट्स को बार बार रिवाइज कीजिए। अगर Ncert बुक है तो Ncert भी एक बार पढ़ लीजिएगा, उसमें तो पढ़ने को कुछ आपको मिलेगा नहीं। जब नोट्स रट लीजिएगा तो Ncert लेकर आप सोचिएगा हम क्या पढ़ रहे हैं, मतलब एक एक वर्ड आपको Ncert का याद होगा, क्योंकि Ncert का मैं कुछ भी नहीं छोड़ता हूं, हर एक वर्ड कवर कर देता हूं। ठीक है, ठीक है, तो आई होप आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। मिलते हैं हम लोग अगले चैप्टर में, तब तक के लिए बाय बाय।